हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एनीमे की इस दुनिया में। तो दोस्तों, इस एपिसोड में ना हमें पिछले सभी एपिसोड्स का रिकैप दिखाया जाता है। अरे क्यों? अरे वो हमें नहीं पता यार, अब दिखाया जाता है तो हमको दिखाना पड़ेगा, और इसीलिए अब हम पूरी स्टोरी को स्टार्टिंग से एकदम शॉर्ट में दोबारा से देखेंगे। तो कहानी की शुरुआत में हमें बताया गया था कि आज से कई साल पहले एक ऐसा पोर्टल जो कि डिफरेंट डायमेंशंस को कनेक्ट करता है अचानक से सामने आ गया था, जिसे अब गेट के नाम से जाना जाता है। उस गेट के अंदर कई सारे मॉन्स्टर्स पाए जाते हैं जिनका सामना करने के लिए इंसान के वेपन्स काफी नहीं होते हैं, और इसीलिए फिर दुनिया में कई सारे लोगों के पास खास पावर्स आने लगी जिनको हम हंटर्स के नाम से जानते हैं। और फिर हंटर्स को भी अपने पावर्स के हिसाब से रैंक दिया गया, जिसमें एस रैंक से लेकर ई रैंक तक शामिल है। हाँ, लेकिन हमें फिर ये भी बताया गया कि एक बार जब किसी को पावर मिल जाती है तो चाहे फिर वो कितनी भी कोशिश क्यों ना करे, वो कभी भी अपने रैंक से ज्यादा पावरफुल नहीं बन सकता है। और फिर हम सोंग को देखते हैं जो कि ई रैंक का हंटर था और दुनिया का सबसे कमजोर हंटर होता है, और इसी वजह से उसे काफी मुसीबतों का सामना भी करना पड़ता है और वो काफी बार मौत के दरवाजे से बाल बाल बचा है। उनके देश में सिर्फ कुछ ही एस रैंक का हंटर है और सभी हंटर्स को हंटर एसोसिएशन मैनेज करता है। और फिर सोंग को लगने लगता है कि वो कभी भी दूसरे हंटर जितना पावरफुल नहीं बन पाएगा और ना ही किसी की मदद कर पाएगा। लेकिन फिर एक दिन उसके साथ कुछ ऐसा हुआ जिसने उसकी पूरी सोच ही बदल डाली। सोंग रोज की तरह गेट में जाने के लिए एक टीम में शामिल होता है, जहां पर हर कोई उसे दुनिया का सबसे कमजोर हंटर बुला रहा था, जिस पर सोंग सोचता है कि भले ही मैं दुनिया का सबसे कमजोर हंटर हूं, लेकिन मैं भी अपने लोगों को प्रोटेक्ट करना चाहता हूं। आगे गेट के अंदर एक गोब्लिन जो कुछ ज्यादा स्ट्रोंग नहीं था, वो सोंग पर अटैक करने लगता है, जिससे लड़ते लड़ते वो काफी ज्यादा इंजर्ड भी हो जाता है। मगर तभी उनकी टीम का एक दूसरा हंटर आकर उस गोब्लिन को मारकर सोंग को बचा लेता है, जिसके बाद उसकी हीलर दोस्त जूही उसे हील कर देती है। इसके बाद आगे उन्हें एक अनजान गेट दिखता है जिसके बारे में उन्हें कोई खबर नहीं होती है, और इसीलिए फिर वो आगे जाए या फिर ना जाए इस पर वोट करते हैं। और फिर हम देखते हैं कि जो आखिरी वोट होता है वो सोंग का होता है, और उसी से ये सब डिसाइड होने वाला था कि वो अंदर जाएंगे या फिर नहीं जाएंगे। और सोंग तो गेट के अंदर जाने का डिसाइड करता है, लेकिन वो एक काफी बड़ी गलती होती है, क्योंकि उस गेट के अंदर एक काफी बड़ा स्टेचू होता है जो कि एक ही झटके में आधे लोगों की जान ले लेता है। और जब कोई भी उस कमरे से बाहर जाने की कोशिश करता था तो एक और स्टेचू उन्हें वहीं पर काट देता है। और फिर उस सिचुएशन से डील करते करते सोंग का एक पैर भी कट जाता है। और फिर आगे हम देखते हैं कि सोंग, उनका लीडर और जूही को छोड़कर सब लोग अपनी जान बचाने के चक्कर में आखिरी मौके पर वहाँ से भाग जाते हैं, जिसके बाद सोंग जूही को बचाने के लिए उनके लीडर को भी उसे लेकर वहाँ से भाग जाने के लिए कहता है। फिर सारे लोगों के जाने के बाद सोंग उस रूम में बिल्कुल अकेला था, लेकिन वो अभी भी हार नहीं मानता है और आखिरी दम तक उनका सामना करने की कोशिश करता है। लेकिन वो बेचारा कमजोर ई रैंक वाला उस पावरफुल स्टेचू के सामने कर भी क्या सकता था, और इसीलिए वो उनसे काफी बुरी तरीके से हार जाता है। और फिर आखिरी टाइम में उसकी बस एक चिंता थी कि मैं भी दूसरों की तरह स्ट्रोंग बनना चाहता हूँ, लेकिन शायद अब ये मुझसे नहीं हो पाएगा। मेरी भी तो एक फैमिली है, इसीलिए मैं भी उनके पास वापस जाना चाहता हूँ, मगर लगता है कि सबको बचाने के चक्कर में मैं अकेला ही मरने वाला हूँ। लेकिन मुझे सिर्फ एक और लास्ट चांस चाहिए था। उसके इतना बोलते ही वो स्टेचू उसके ऊपर आखिरी अटैक कर देता है, जिसके बाद सोंग की आंखों में अंधेरा छा जाता है। और फिर अचानक से एक अजीब सा विंडो पॉपअप होता है, जिसमें लिखा हुआ था कि तुमने सीक्रेट क्वेस्ट को पार कर लिया है, इसीलिए क्या तुम्हें प्लेयर बनना मंजूर है? अगर तुम मना कर देते हो तो तुम्हारी दिल की धड़कन यहीं पर रुक जाएगी। जिस पर सोंग यस पर क्लिक कर देता है। अरे नहीं नहीं नहीं, दिल की धड़कन नहीं रोकनी। और फिर इसके बाद जब उसकी आंखें वापस से खुलती हैं तो वो एक हॉस्पिटल के अंदर होता है और उसके हाथ पैर जो भी कट गए थे वो वापस से जुड़ गए थे। और तो और उसे अपनी आंखों के सामने अब हर वक्त एक विंडो दिखाई देती है, जिसे उसके अलावा और कोई नहीं देख सकता था। और फिर थोड़े दिनों बाद जब लगातार उसे वो विंडो दिखाई दे रही थी तो उसे पता चल गया था कि उसके सामने वो जो चीज है वो कोई वहम नहीं है। और डेली क्वेस्ट पूरा करने के बाद उसे रिवॉर्ड्स भी मिलते हैं, जिससे वो अपनी एबिलिटीज को इंक्रीज कर सकता है। अगर वो अपने स्ट्रेंथ एबिलिटी को इंक्रीज करता है तो वो सच में ज्यादा स्ट्रोंग बन जाएगा। फिर वहीं उसे डेली टास्क के दूसरे रिवॉर्ड से एक रैंडम बॉक्स भी मिलता है, जिसमें से उसे एक की मिलती है और उस की का इस्तेमाल करके वो खुद एक डंजन के अंदर जा सकता था। फिर आगे सोंग उस की को इस्तेमाल करके एक डंजन के अंदर जाता भी है, जहां पर जाते से पहले उसके ऊपर कुछ गोब्लिन्स अटैक कर देते हैं। लेकिन अब सोंग हारने वाला नहीं था। सोंग अब पहले से ज्यादा स्ट्रोंग था और इसीलिए वो एक एक करके सभी गोब्लिन्स को हरा देता है। पर चीजें फिर वहीं खत्म नहीं होती। आखिर में उसके सामने एक बड़ा सा स्नेक मॉन्स्टर आता है। उसके एक ही अटैक से तो सोंग काफी दूर जाकर गिरता है, लेकिन वो हार नहीं मानता है और सोचता है कि उस स्टेचू के सामने तो यह सांप कुछ भी नहीं है। और बस इतना सोचते से ही वो अपने डर पर काबू करता है और उस स्नेक मॉन्स्टर को अपने हाथों से पकड़कर पूरी ताकत से जकड़ने लगता है, जिससे वो स्नेक दर्द के मारे इधर उधर भागने लगता है और आखिर में दम तोड़ देता है। और फिर इसके कुछ दिनों बाद सोंग की बॉडी पूरी तरीके से चेंज हो जाती है और अब वो किसी मॉडल से कम नहीं लग रहा होता है। यहाँ तक कि हॉस्पिटल की नर्सेज भी उसे लाइन मार रही होती है।
और सिर्फ उसकी बॉडी ही नहीं बल्कि उसकी हाइट भी अब पहले से ज्यादा बढ़ गई होती है। फिर हॉस्पिटल से आने के बाद अब उसे काम चाहिए होता है क्योंकि उसको पैसे की जरूरत होती है और इसीलिए फिर वो सोचता है कि अब जब वो इतना ज्यादा पावरफुल हो ही गया है तो अब तो किसी हाई रैंकिंग डंजन में जाना ज्यादा फायदेमंद रहेगा। लेकिन उसका रैंक तो अभी भी ई ही होता है, इसीलिए वो पहले तो सोचता है कि जाकर दोबारा से अपना रैंक चेक करवाया जाए, लेकिन इससे तो उसके बारे में पूरी दुनिया को पता चल जाएगा, जो कि वो नहीं चाहता था। इसके बाद हम देखते हैं कि उसे एक बिल्कुल वैसा ही काम मिलता है जैसा वो चाहता था। वो जाकर एक टीम से मिलता है जिसके लीडर का नाम डोंगसुक होता है और वो लोग एक सी रैंक वाले गेट में जाने वाले थे। वहाँ पर उसे एक और लड़का भी मिलता है जो कि सेम उसी की तरह इस टीम के साथ सिर्फ पहली बार काम करने आया था और उसका नाम योजिन्हो होता है। हाँ, लेकिन उसके इक्विपमेंट्स की कीमत लाखों में थी, जिससे ऑलरेडी पता चल रहा था कि जरूर ना वो किसी अमीर घर का बेटा होगा। आगे फिर वो सब लोग मिलकर डंजन के अंदर जाते हैं, जहाँ पर सोंग नोटिस करता है कि उसे और योजिनो को ज्यादा कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ रही थी, क्योंकि डोंगसुक और उसकी टीम काफी अच्छे से मॉन्स्टर्स का सामना कर रहे थे और तो और उनके पास कोई हीलर भी नहीं होता है। मगर सोंग को ना वहाँ पर कुछ तो गड़बड़ का एहसास हो रहा था, कुछ तो गड़बड़ है रे बाबा। और उसका शक तब सही हो जाता है जब डोंगसुक और उसके साथी सोंग और योजिनो को बॉस मॉन्स्टर के पास अकेला छोड़कर भाग जाते हैं, क्योंकि उनका मकसद स्टार्टिंग से ही उन्हें मारने का था। और उसके बाद फिर वो आकर चुपके से मैजिक स्टोन कलेक्ट करके वहाँ से भाग सकते हैं। लेकिन सोंग ने भी कोई कच्ची गोलियां नहीं खेली होती हैं, वो अकेला ही वहाँ के बॉस मॉन्स्टर को खत्म कर देता है। आगे फिर जब डोंगसुक अपने साथियों के साथ वापस आता है तो मॉन्स्टर को मरा हुआ देखकर भौचक्का रह जाता है, लेकिन फिर उसे लगता है कि ये जरूर योजिनो ने किया होगा क्योंकि उसके पास काफी स्ट्रॉन्ग इक्विपमेंट्स हैं। और फिर इसीलिए वो योजिन्हो से सोंग को मारकर उसके साथ हाथ मिलाने के लिए कहता है। पर योजिन्हो एक अच्छा लड़का था और इसीलिए वो सोंग का साथ देने के लिए आगे आता है और तभी उनमें से एक आदमी सोंग पर अटैक कर देता है, जिसके बाद सोंग के सामने लिखा हुआ आता है कि तुम्हें सभी दुश्मनों को खत्म करना होगा वरना तुम्हारे सिस्टम, तुम्हारे दिल की धड़कन वहीं पर रुक जाएगी। और अब ये देखने के बाद तो सोंग को उन लोगों को मारने की एक और वजह मिल गई थी। और फिर वो आगे आकर सबसे कहता है कि तुम लोग अभी मेरी जान लेने वाले थे, इसका मतलब जरूर तुम खुद भी मरने के लिए तैयार होंगे। यह सुनकर तो सब लोग उसे हल्के में लेने लगते हैं और एक हंटर आकर उसके कंधे पर हाथ डालकर कहता है कि तुम्हारे जैसा इस दुनिया का सबसे कमजोर हंटर हमारा क्या बिगाड़ लेगा, जिसके जवाब में सोंग एक नाइफ से वहीं उसका गला काट देता है।
ये देखकर सब लोग काफी शौक हो जाते हैं और उस पर अटैक करने लगते हैं, लेकिन सोंग उनके सभी अटैक से बड़ी आसानी से बचते हुए उन सभी को कुत्ते की मौत मार देता है। इसके बाद अब सिर्फ डोंगसुक बचा था, जो कहता है कि भले तुमने उनको हरा दिया है लेकिन तुम मुझसे नहीं बच पाओगे। और बस इतना कहते से वो भी सोंग पर अटैक करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन सोंग उसका सर पकड़कर जमीन में पटक देता है और कहता है कि तुम चाहे कितने भी स्ट्रोंग हो, मैं हमेशा लेवल अप करता रहता हूँ। अब इस तरह से हारने के बाद डोंगसुक उससे माफी मांगने लगता है और कहता है कि प्लीज मुझे माफ कर दो, अगर तुम्हें पैसे चाहिए तो मैं देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन प्लीज मेरी जान मत लो। ये सुनकर सोंग कहता है अच्छा बेटा, तुमने सिर्फ एक बार नहीं तीन बार मुझे जान से मारने की कोशिश की है और अब जब बात तुम्हारी जान पर आई है तो तुम जान की भीख मांग रहे हो। इतना सुनकर डोंगसुक कहता है कि देखो तुम्हें पता नहीं है कि मेरा भाई कौन है, इसलिए मुझसे पंगा मत लो। लेकिन इससे पहले कि वो अपनी बात पूरी कर पाता, सोंग वहीं पर उसका गला काट देता है। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सोंग एक और की का इस्तेमाल करके दूसरे डंजन के अंदर जाता है, जो कि पहले से काफी ज्यादा खतरनाक होता है और वहां पर उसे एक काफी बड़े गेट के सामने एक तीन सर वाला डॉग मॉन्स्टर मिलता है, जो कि काफी ज्यादा पावरफुल होता है। मगर सोंग हार ना मानकर किसी तरह से उसे भी खत्म कर देता है और फिर इसके बाद वो आगे और उस गेट के अंदर ना जाकर लौट जाने का डिसाइड करता है। और इसी के साथ ये रिकैप एपिसोड यहीं पर खत्म होता है।